आज मेरे अनिश्चित काली नंशन का तीसरा दिन है मैं इस अंशन पे इसलिए बैठी हूँ क्योंकि दिल्ली में पानी का बहुत संकट है दिल्ली में पानी की बहुत कमी है दिल्ली में अपना पानी नहीं है दिल्ली का सारा पानी पडोसी राज्यों से आता है दिल्ली में कुल पानी एक हजार पांच M.G.D. है जिसमें से 613 M.G.D. यानि 613 मिलियन गैलन प्रती दिन हर्याना से आता है लेकिन पिछले तीन हफ़ते से हर्याना ने अपना पानी कम कर दिया है वो दिल्ली को पानी दे नहीं रहे हैं वो सिर्फ 513 M.G.D. यानि 100 मिलियन गैलन प्रती दिन कम पानी दिल्ली के लिए छोड़ रहे है एक M.G.D. पानी से 28,500 लोगों को पानी मिलता है यानि जब हर्याना 100 M.G.D. पानी 100 मिलियन गैलन प्रती दिन पानी कम छोड़ रहा है तो दिल्ली के 28 लाख लोगों को पानी नहीं मिल रहा है हर्याना सरकार कहती है कि हमारे पास पानी ही नहीं है हम दिल्ली को पानी कहां से दे थे लेकिन कल बहुत सारे पत्रकार हतनी कुंड बराज गए जहां से दिल्ली के लिए पानी छोड़ा जाता है वहाँ पे सबने फोटो ली वीडियो दिखाई और उसमें साफ साफ दिख रहा है कि हतनी कुंड बराज में पानी है उसमें पानी भरा हुआ है लेकिन जिन गेट से दिल्ली के लिए पानी छोड़ा जाता है उस गेट को बंद किया गया है वहाँ से पानी नहीं छोड़ा जा रहा है तो मेरी हर्याना सरकार से हाथ जोड़ के बिंती है कि आप हतनी कुंड बराज के दर्वा से खोल दीजे उसके गेट खोल दीजे दिल्ली वालों का पानी छोड़ दीजे दिल्ली वालों के जो हक का पानी है होने मिलना चाहिए जब तक हर्याना सरकार दिल्ली वालों को अपने हक का पानी नहीं देगी जब तक हतनी कुंड बराज के गेट नहीं खोलेगी तब तक ये अनिश्चित काली नंशन जाली रहेगा